जय माता दी। मेरे प्यारे भाइयों, बहनों, माताओं व बंधुओं, Sanskar Ki Baatein चैनल में आपका स्वागत है। बंधुओं, आज चैत नवरात्रि के पांचवें दिन मैं आपको सुना रही हूँ skanda mata ki katha. बंधुओं, आप सभी जानते हैं कि नवरात्रि के नौ दिनों में माता दुर्गा के नौ रूपों की पूजा की जाती है। सो बंधुओं, आज पांचवें नवरात्रे माँ skanda mata की पूजा आराधना की जाती है और skanda mata की कथा सुनी जाती है। बंधुओं, मैं आपको अपनी इस वीडियो में skanda mata की कथा सुनाने जा रही हूँ और skanda mata का स्वरूप क्या है, माँ की पूजा किस विधि से करें और माँ को किस चीज़ का भोग लगाएं। बंधुओं, पूर्ण विश्वास, सच्ची निष्ठा के साथ यदि आप skanda mata की कथा सुनेंगे तो माँ आपके सभी प्रकार के दुख, दर्द, चिंता, कर्ज दूर करेंगी। बंधुओं, यदि आपने YouTube channel Sanskar Ki Baatein अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपको हमारी आने वाली सभी वीडियोस की जानकारी सबसे पहले हो सके। बोलो skanda mata की जय हो।
या देवी सर्वभूतेषु maa skanda mata रूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। स्कंद माता का ध्यान। वंदे वांछित कामर्थे चंद्र अर्धकृत शेखराम, सिंहरूढ़ा चतुर्भुजा स्कंद माता यशस्विनी, ध्वल वर्णा विशुद्ध चक्र स्थितो पंचम दुर्गा त्रिनेत्रम अभय पदम युग्मकराम, दक्षिण उरुपुत्र धराम भजे, पदम अंबर परिधानाम मृदु हास्या नाना अलंकार भूषिताम, मंजीर हार केयूर किंकिन रतन कुंडल धारिणी, प्रफुल्ल वंदना पल्लवांधरा कांत कपोलापीन पयोधराम, कमनिया लावण्य चारु त्रिवली नितंबनीम। स्कंद माता का कवच। एम बीजालिकाम देवी पदयुगम घरापरा, हृदयं पातु सा देवी कार्तिकेयुता, श्रीं ह्रीं हुम देवी परयस्या पातु सर्वदा, सर्वांग में सदा पातु स्कंद माता पुत्र प्रदा, वान वपन अमृते हुम फट बीज समन्विता, उत्तरस्य तथाग्ने वारुणे नैऋत्येव तु इंद्राणां भैरवी चैव सीतांगी च संहारिणी, सर्वदा पातु मा देवी च अन्यासु हि दिक्षु वै, वात, पित्त, कफ जैसी बीमारियों से पीड़ित व्यक्ति को स्कंद माता की पूजा करनी चाहिए और माता को अलसी चढ़ाकर प्रसाद के रूप में ग्रहण करना चाहिए। skanda mata ki katha पंचम रूप स्कंद माता की पूजा व कथा। माँ दुर्गा का पंचम रूप स्कंद माता के रूप में माना जाता है। स्कंद कुमार की माता होने के कारण दुर्गा जी के इस पांचवें स्वरूप को स्कंद माता का नाम प्राप्त हुआ। भगवान स्कंद जी बाल रूप में माता की गोद में बैठे हैं। इस दिन साधक का मन विशुद्ध चक्र में अवस्थित होता है। स्कंद मातृ स्वरूपनी देवी की चार भुजाएं हैं। ये दाहिनी ऊपरी भुजा में भगवान स्कंद को गोद में पकड़े हैं और दाहिनी निचली भुजा जो ऊपर को उठी है उसमें कमल पकड़ा हुआ है। माँ का वरण पूर्णतः शुभ्र है और कमल के पुष्प पर विराजित रहती हैं। इसी से इन्हें पद्मासना की देवी और विद्यावाहिनी दुर्गा देवी भी कहा जाता है। इनका वाहन सिंह है। स्कंद माता सूर्य मंडल की अधिष्ठात्री देवी हैं। इनकी उपासना करने से साधक अलौकिक तेज की प्राप्ति करता है। यह अलौकिक प्रभामंडल प्रतिक्षण उनके योग क्षेम का निर्वहन करता है। एकाग्र भाव से मन को पवित्र करके माँ की स्तुति करने से दुखों से मुक्ति पाकर मोक्ष का मार्ग सुलभ होता है। कुंडलिनी जागरण के उद्देश्य से जो साधक दुर्गा माँ की उपासना कर रहे हैं, उनके लिए दुर्गा पूजा का यह दिन विशुद्ध चक्र की साधना का होता है। इस चक्र का भेदन करने के लिए साधक को पहले माँ की विधि सहित पूजा करनी चाहिए। पूजा के लिए कुश अथवा कंबल के पवित्र आसन पर बैठकर पूजा प्रक्रिया को उसी प्रकार से शुरू करना चाहिए जैसे आपने अब तक के चार दिनों में की है। फिर इस मंत्र से देवी की प्रार्थना करनी चाहिए। सिंहासन गता नित्यम पदम आश्रिता कर द्वया शुभ अस्तु सदा देवी skanda mata यशस्विनी। जो भगत देवी स्कंद माता की भक्ति भाव सहित पूजन करते हैं उसे देवी की कृपा प्राप्त होती है। देवी की कृपा से भक्त की मुराद पूरी होती है और घर में सुख, शांति और समृद्धि रहती है। नवरात्रि में दुर्गा सप्तशती पाठ भी किया जाता है।
दुर्गा पूजा के पांचवें दिन देवताओं के सेनापति कुमार Kartikeya की माता की पूजा होती है। कुमार Kartikeya को ग्रंथों में सनत कुमार, स्कंद कुमार के नाम से पुकारा गया है। माता इस रूप में पूर्णतः ममता लुटाती हुई नजर आती है। माता का पांचवा रूप शुभ्र अर्थात श्वेत है। जब अत्याचारी दानवों का अत्याचार बढ़ता है तब माता संत जनों की रक्षा के लिए सिंह पर सवार होकर दुष्टों का अंत करती है। देवी स्कंद माता की चार भुजाएं हैं। माता अपने दो हाथों में कमल का फूल धारण करती हैं और एक भुजा में भगवान स्कंद या कुमार Kartikeya को सहारा देकर अपनी गोद में लिए बैठी हैं। माँ का चौथा हाथ भक्तों को आशीर्वाद देने की मुद्रा में है। देवी स्कंद माता ही हिमालय की पुत्री पार्वती हैं। इन्हें ही महेश्वरी और गौरी के नाम से जाना जाता है। यह पर्वतराज की पुत्री होने से पार्वती कहलाती हैं। महादेव की वामिनी यानी पत्नी होने से महेश्वरी कहलाती हैं और अपने गौर वर्ण के कारण देवी गौरी के नाम से पूजी जाती हैं। माता को अपने पुत्र से अधिक प्रेम है, अतः माँ को अपने पुत्र के नाम के साथ संबोधित किया जाने अच्छा लगता है। जो भक्त माता के स्वरूप की पूजा करते हैं, माँ उस पर अपने पुत्र के समान स्नेह लुटाती है। भोले शंकर को पति रूप में प्राप्त करने के लिए माता ने महान व्रत किया और महादेव की पूजा भी आदर पूर्वक अवश्य करनी चाहिए, क्योंकि उनकी पूजा ना होने से देवी की कृपा नहीं मिलती। श्री हरि की पूजा देवी लक्ष्मी के साथ ही करनी चाहिए। बोलो स्कंद माता की जय। या देवी सर्वभूतेषु मा skanda mata रूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। या देवी सर्वभूतेषु मा skanda mata रूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। या देवी सर्वभूतेषु मा skanda mata रूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। या देवी सर्वभूतेषु मा skanda mata रूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। या देवी सर्वभूतेषु मा skanda mata रूपेण संस्थिता, नमस्तस्यै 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 नमो नमः। या देवी सर्वभूतेषु मा Mata रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। या देवी सर्वभूतेषु मा skanda mata रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। या देवी सर्वभूतेषु मा skanda mata रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। या देवी सर्वभूतेषु मा skanda mata रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। या देवी सर्वभूतेषु मा skanda mata रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः। राधे राधे, जय श्री कृष्णा। बंधुओं, यदि आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और शेयर भी जरूर करें। धन्यवाद।